तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में stuffed tangdi कैसे बनाती है। Stuffed tangdi बनाने के दो तरीके हैं, एक वाइट मैरिनेशन के अंदर इसको बनाया जाता है और दूसरा येलो मैरिनेशन के अंदर, और दोनों ही तरीकों से आप इसको ईजिली बना सकते हैं। और स्टेप बाय स्टेप आपको इस रेसिपी को मैं एक्सप्लेन करूंगा, कैसे इसकी मैं स्टफिंग की जाती है, कैसे इसकी स्टफिंग का कीमा तैयार किया जाता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैंने चिकन लेग पीस लिए हैं, लेग पीस का यूज़ किया जाता है। इनको आप आसानी से पोल्ट्री शॉप से परचेज कर सकते हैं। और इसके अंदर देखिए यहाँ पे ना स्टफिंग की जाती है, वो कैसे की जाएगी वो मैं आपको आगे बताता हूँ। चिकन लेग को सबसे पहले फर्स्ट मैरिनेट किया जाएगा। वन फोर टी स्पून इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। इनको स्पाइसी करने के लिए इसके अंदर one four teaspoon green chilli paste add करेंगे। हरी मिर्च का पेस्ट डालें आपने थोड़ा सा। साथ में इसमें लेमन जूस डालेंगे। तो आधे नींबू का जूस यहाँ पे मैंने देखिए निचोड़ दिए। अगर आपके पास लेमन नहीं है तो आप विनेगर का यूज़ कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच आपने इसके अंदर विनेगर डाल देना है और अच्छे से आपने चिकन को मिक्स कर लेना है। फर्स्ट मैरिनेशन करने से चिकन बहुत ही सॉफ्ट और जूसी बनता है और नमक मिर्ची का टेस्ट जो है चिकन के लेग पीस के अंदर तक चला जाता है। तो कम से कम आपने आधा घंटा और ज़्यादा से ज़्यादा आप दो घंटे आठ घंटे इसको मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हैं, बट आधा घंटा तो आपने जरूर रखना है चिकन को इसी मैरिनेशन में। तो चिकन को आपने ऊपर से अच्छे से क्लीन फॉइल से कवर कर देना है और चिकन को फ्रिज में रख देना है मैरिनेट करके। तब तक और तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक सौ पचास ग्राम चिकन का कीमा कर लिया है। वैसे मार्केट में आजकल चिकन का कीमा भी मिल जाता है, अगर ना मिले चिकन ब्रेस्ट और थाई का आप कीमा कर लीजिए चापर से। तो यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक पैन लिया और इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया है। जैसे ऑयल आपका थोड़ा सा गर्म हो जाए, बारीक कटा हुआ इसमें लहसुन डालेंगे एक छोटा चम्मच, और साथ में आपने इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्ची ऐड करनी है। गैस की फ्लेम मीडियम करेंगे और मीडियम फ्लेम में अपने लहसुन और मिर्ची को थोड़ी देर के लिए पका लेना है। आप चाहें तो ऑयल की जगह बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ओके, देखिए जैसे लहसुन के अंदर थोड़ा सा ना कलर आ जाए तो आपने इसमें चिकन का कीमा ऐड कर देना है। अगर आपको लगे कि चिकन का कीमा ज़्यादा ही ड्राई हो रहा है तो आपने थोड़ा सा ना पानी मिक्स कर लेना चिकन का कीमा के साथ में, नहीं तो एकदम से ना लम्स से बन जाते हैं इसके। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है और चिकन कीमा को तब तक पकाना है जब तक इसके अंदर जितना मॉइस्चर है वो अच्छे से ख़त्म ना हो जाए, और कंटिन्यू अपने पलटा चलाते रहना है। देखिए जैसे मॉइस्चर खत्म हो जाए तो आपने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है। नमक कम ही डालेंगे क्योंकि अभी हम इसमें लास्ट में ना प्रोसेस चीज़ का यूज़ करेंगे, उसमें ऑलरेडी नमक रहता है। और नमक डालने के बाद भी इसको थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पाँच से छः मिनट में आपका जो चिकन का कीमा अच्छे से पक जाएगा। देखिए इस तरह से आपने चिकन कीमा को पका लेना है। इसको इसको ठंडा होने देंगे। जैसे अच्छे से ठंडा हो जाए इसको अच्छे से मैश कर लीजिए। जो भी इसके अंदर लम्स वगैरह होंगे ना उनको आपने तोड़ देना है इस तरह से। फिर हम इसमें शाही टेस्ट देने के लिए थोड़े से बारीक कटे काजू ऐड करेंगे। साथ में इसमें थोड़े से बारीक कटे बादाम भी डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी किशमिश भी डाल सकते हैं बारीक कटी हुई। साथ में इसमें प्रोसेस्ड चीज़ डालेंगे। चीज़ इसको बाइंडिंग देगा और टेस्ट भी अच्छा आता है चीज़ से। थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डालना है।
और इन सबको भी आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और चीज़ डालने से एक और फ़ायदा होता है, चिकन का जो कीमा काफ़ी सॉफ्ट और जूसी रहता है, क्योंकि चिकन को जब हम रोस्ट करेंगे ना तो चिकन का जो कीमा वो बीच में हार्ड हो सकता है, तो चीज़ डालने से वो सॉफ्ट रहेगा और जूसी रहेगा। ये देखिए ये हमारी स्टफिंग जो तैयार हो चुकी है। इस स्टफिंग को हम chicken tangdi के अंदर स्टफ़ करेंगे। वो कैसे करेंगे वो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने 30 मिनट के लिए chicken tangdi को फर्स्ट मैरिनेशन के अंदर रखा था। इसके बाद आपने chicken tangdi के ऊपर अंदर जितना भी पानी होगा ना उसको ऐसे निचोड़ देना है दबा के, क्योंकि टेस्ट तो चिकन के अंदर आ चुका है बट ये पानी नहीं होना चाहिए। इसके बाद हम chicken tangdi के अंदर चिकन कीमा की स्टफिंग करेंगे। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपने इसके अंदर स्टफिंग करनी है। जो chicken tangdi होती है ना उसके आगे छोटा सा एक होल होता है, देखिए तो इसके अंदर आपने ना ऐसे थोड़ा सा बड़ा होल कर लेना है। देखिए इस तरह से, क्योंकि जो साइड होती है ना वो टंगड़ी के अंदर पूरी खाली होती है। इस तरह से आप देखिए एक बार होल कर लीजिए और चिकन का आपने कीमा लेना है। देखिए इस तरह से होल करने के बाद आपने कीमा लेना है और अच्छे से आपने दबा दबा के इसके अंदर कीमा भर देना है। जो चिकन लेग की बोन होती है ना उसकी जो साइड होती है पूरी तरह से खाली होती है। तो देखिए थंब की सहायता से आपने ना इस तरह से कीमे को ना साइडों को दबाना है। जिस साइड में बोन खाली रहेगी ना उस साइड को आप देखिए कीमे को भरते ही चाहिए। काफ़ी सारा कीमा भरा जा सकता है एक टंगड़ी के अंदर ही। देखिए इस तरह से। तो आपने काफ़ी ज़्यादा रेस्टोरेंट में और होटलों में खाई भी होगी chicken tangdi, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। और इसी टंगड़ी को आप अफ़गानी चिकन में भी बना सकते हैं, अफ़गानी टंगड़ी में भी बना सकते हैं। देखिए अच्छे से मैंने भर दिया चिकन का कीमा, ऊपर से अच्छे से बंद कर देते हैं अब इसके बाद। और इसको बंद करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ लोग टूथपिक लगाते हैं, इसको आगे से सिलाई कर देते हैं, बट इसको ना सिर्फ ऐसे आपने बंद कर देना है। देखिए तो ये बंद हो गया। और ये देखिए चारों तरफ अच्छे से कीमा भर चुका है। तो बहुत ही ईजी होता है ये तरीका। इस तरीके से आपने चिकन को पहले ना स्टफ़ कर लेना है। देखिए सारी टंगड़ी मैंने अच्छे से स्टफ़ कर ली है। इसके बाद हमने इसमें ना कट लगाने हैं। तो ये देखिए छोटे छोटे कट लगाने हैं, ज़्यादा गहरे कट नहीं लगाने हैं, क्योंकि कीमा की स्टफिंग की गई है। अगर आप ज़्यादा गहरे कट लगाएंगे तो कीमा ना चिकन के बाहर आना शुरू हो जाएगा। देखिए तो इस तरह से आप कट लगा लीजिए। अब हम चिकन की ना मैरिनेशन बना लेते हैं, सेकंड मैरिनेशन, जिससे हम चिकन की टंगड़ी को मैरिनेट करेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैंने हंकर लिया है, थिक दही। आपने 200 ग्राम दही लेना है, उसको किसी कपड़े में लटका के छोड़ देना है, उसका पूरा पानी निकल जाएगा। उसके बाद जो दही बचेगा उसे हंकड़ बोलते हैं। एक चम्मच आपने यहाँ पे काजू का पेस्ट ऐड करना है और साथ में इसके अंदर बाकी मसाले भी ऐड कर लेते हैं। साथ में यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है, एक छोटा चम्मच। नमक डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच और थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे येलो कलर के लिए। आप चाहें तो इसको सरसों के तेल में पका के भी डाल सकते हैं। साथ में इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी डालेंगे। थोड़ा सा आपने इसमें जीरा पाउडर ऐड करना है, कच्चा जीरा पाउडर का यूज़ किया यहाँ पे मैंने। और साथ में इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी ऐड कर देते हैं। गरम मसाला पाउडर डालेंगे इसमें वन फोर टी स्पून।
और थोड़ा सा खट्टा टेस्ट लाने के लिए आपने इसके अंदर लेमन जूस डालना है। तो आधा नींबू मैंने पहले डाला था चिकन की मैरिनेशन के लिए और आधा नींबू मैंने इसके अंदर और ऐड कर दिया है। और मैरिनेशन के अंदर अच्छा येलो कलर लाने के लिए यहाँ पे मैं पका हुआ हल्दी का पाउडर डाल रहा हूँ, दो छोटे चम्मच। साथ में आपने इसमें भुना हुआ बेसन डालना है। भुना बेसन और येलो कलर हल्दी के साथ में कैसे बनाते हैं इसका मैंने एक वीडियो बना रखा है, उसका लिंक मैं आपको एंड स्क्रीन में दे दूंगा, आप देख लीजिएगा कैसे इनको बनाया जाता है। साथ में थोड़ा सा आपने सरसों का तेल डालना है, एक छोटा चम्मच, और इन सबको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब भुना हुआ बेसन क्यों डालते हैं? बाइंडिंग के लिए, ताकि चिकन के ऊपर अच्छी बाइंडिंग आए मैरिनेशन की। अब सारे मिर्च मसालों को दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब एक चीज़ तो डालना यहाँ पे मैं भूल ही गया, yellow chilli powder. Yellow chilli powder आपने जरूर डालना है। येलो चिली पाउडर स्पाइसी करने के लिए यूज़ किया जाता है और इससे कलर भी अच्छा आता है मैरिनेशन के अंदर। अगर आपके पास येलो चिली पाउडर नहीं है तो आप ग्रीन चिली का पेस्ट यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी मैरिनेशन बनके तैयार हो चुकी है। इस मैरिनेशन के अंदर आपने चिकन ऐड कर देना है, जो चिकन हमने स्टफ़ करके रखा था। देखिए टंगड़ी को ऐड कर दिया यहाँ पे मैंने, और अच्छे से आपने टंगड़ी के ऊपर मैरिनेशन लगा देनी है। और कम से कम 10 मिनट तक इसी मैरिनेशन के अंदर आपने chicken tangdi को छोड़ देना और फ्रिज में रख देना है। 10 मिनट के बाद हम चिकन को स्क्यूर पे लगाएंगे। अब स्क्यूर पे कैसे लगाना है, देखिए मोटे वाला आपने सरिया लेना है और चिकन को आपने सीधा पकड़ना है। यहाँ पे ना एक नस होती है, देखिए, और नस के पास में आपने स्क्यूर को क्रॉस कर देना है इस तरह से, और स्क्यूर को आपने सीधा क्रॉस कर देना है, देखिए आगे निकाल देना है सरिये को इस तरह से। नस के पास से लगाएंगे, आपका जो चिकन है ना स्क्यूर के नीचे नहीं जाएगा, एक ही जगह स्टेबल रहेगा। और एक्स्ट्रा इसके ऊपर मैरिनेशन कर देनी है। मैरिनेशन दो एक्स्ट्रा लगाते हैं बाहर से ताकि चिकन अंदर से जले ना। तो वैसे आपने दूसरी लेग भी स्क्यूर के ऊपर लगा देनी है। हम एक पोर्शन में दो ही लेग पीस देते हैं stuffed tangdi के, क्योंकि इसके अंदर कीमा भी स्टफिंग में रहता है। तो देखिए इस तरह से आपने दोनों लेग लगा देने हैं और एक्स्ट्रा ऊपर से मैरिनेशन कर देनी है। और इसके बाद हम इसको रोस्ट करेंगे। आप चाहें तो इसको ओवन में रोस्ट कर सकते हैं, मैं आपको तंदूर में रोस्ट करके दिखाऊंगा। और अगर आप इसको वाइट मैरिनेशन के अंदर बनाएंगे तो ये स्टफ Afghani tangdi कहलाएगी। तो अभी हम इसको रोस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे तंदूर का टेम्परेचर 180 टू 200 डिग्री होना चाहिए। अगर तंदूर का टेम्परेचर ज़्यादा हो तो आप इसके अंदर सिल्वर फॉइल डाल दीजिए, उससे तंदूर का टेम्परेचर कंट्रोल हो जाता है। तो देखिए टंगड़ी मैंने तंदूर में रोस्ट करने के लिए डाल दी है। अब 10 मिनट के लिए आपने इसको रोस्ट होने देना है। यहाँ पे देखिए 10 मिनट के बाद टंगड़ी जो अच्छे से उसमें कलर आना शुरू हो चुका है। इसके बाद इसको 5 मिनट के लिए फिर से ऊपर से कवर कर देते हैं। ये देखिए 10 मिनट में आपको कुछ ऐसा कलर दिखेगा। और अगर आप एक ही तंदूर के अंदर रोटी नान भी लगाते हैं तो आपने chicken tangdi के बाहर से सिल्वर फॉइल से उसको ऊपर से कवर करना है और इसको रोस्ट होने देना है। तो देखिए 15 मिनट हो चुके हैं यहाँ पे chicken tangdi को पकते हुए। इसके बाद आपने 2 मिनट के लिए chicken tangdi को बाहर रख देना है। 2 मिनट तक इसके अंदर से जो एक्स्ट्रा पानी वगैरह निकलेगा वो निकलने देना है। तो 15 मिनट को मैंने पहले रोस्ट किया था, अब इसका फिर से इसको 3 से 4 मिनट तक रोस्ट करेंगे। ये देखिए अब मैंने जो स्क्यूर है ना वो दूसरी साइड को पलटी करके डाली है। जब हम इसको निकालेंगे ना तो नीचे से स्क्यूर गर्म होना चाहिए। इससे क्या होता है, चिकन निकालते टाइम हमें पता चल जाता है चिकन कच्चा है या पक्का है। अगर चिकन स्क्यूर से अच्छे से निकल जाए, जल्दी निकल जाए तो चिकन पका हुआ होता है। तो टोटल मैंने देखिए 18 से 19 मिनट तक chicken tangdi को पकाया। अब हम इसको स्क्यूर से निकाल देते हैं। ये देखिए आसानी से निकल रहा है चिकन, मतलब हमारा चिकन अच्छे से पक चुका है। लास्ट में आपने इसके ऊपर थोड़ा सा बटर डालना है, थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर डालना है और मिंट सॉस के साथ आपने इसको सर्व कर देना है। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।